jai baba barfani, भूखे कौन प्यासे को पानी। नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल पर। मैं हूं आपका होस्ट सुशील गोयल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे से होंगे। दोस्तों, आप सब भक्तों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। खुशखबरी ये है कि Amarnath yatra 2024 से रिलेटेड मैक्सिमम अपडेट वेबसाइट पर अपडेट हो गए हैं। इस Video में आपको उन सभी अपडेट्स के बारे में मैं बताने वाला हूँ। कुछ अपडेट रह गए हैं जो आने वाले टाइम में वो भी बहुत जल्दी आ जाएंगे, तो उनका भी आपको मेरे चैनल से पता लगता रहेगा। और Video स्टार्ट करने से पहले आपको ये कहना चाहूँगा कि अगर आपने मेरा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि आपको मेरे आने वाली Video के नोटिफिकेशन टाइम से मिलते रहें। और आपको ये भी कहना चाहूँगा, अगर आप अमरनाथ यात्रा पर पहली बार जा रहे हैं तो मैंने एक Video बनाई थी जिसमें बताया था कि पहली बार अमरनाथ यात्रा पर जा रहे हैं तो क्या क्या करना पड़ता है। तो अगर आपने मेरी वो Video अब तक नहीं देखी तो ऊपर आए आई बटन को दबाकर वो Video देख सकते हैं, उससे आपको अमरनाथ यात्रा के रिलेटेड मैक्सिमम जानकारी मिल जाएगी। और बाकी मेरी live streaming सीरीज़ मैं आज से स्टार्ट कर रहा हूँ जो हर बुधवार और रविवार शाम 7 से 8 बजे तक चलेगी। और उसमें आपकी जो भी क्वेरीज होंगी आप लाइव साथ के साथ पूछ सकते हैं और मैं साथ के साथ उसका जवाब देता रहता हूँ, जिससे यात्रियों को उनकी यात्रा में आसानी रहती है। तो दोस्तों, Video स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको अमरनाथ श्राइन बोर्ड की वेबसाइट पर लेकर चलता हूँ, जो कि है jksasb.nic.in। इसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे आ गया। सबसे पहले जैसा कि मैंने शॉर्ट Video बना के डाल ही दिया था कि 29 जून 2024 से यात्रा स्टार्ट हो रही है और 19 अगस्त 2024 तक यात्रा चलेगी और उसके लिए एडवांस रजिस्ट्रेशन 15 अप्रैल 2024 से स्टार्ट होगी। कंपलसरी हेल्थ सर्टिफिकेट इस बार दो तरीकों से डाला है, इंग्लिश फॉर्मेट भी है और हिंदी फॉर्मेट भी है। आप चाहे जो मर्जी इसमें से डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद इन्होंने ग्रुप रजिस्ट्रेशन के लिए एप्लीकेशन फॉर्म है वो भी लॉन्च कर दिया है, ग्रुप रजिस्ट्रेशन और एनआरआई रजिस्ट्रेशन के लिए। तो ये भी आप ओपन कर सकते हैं। तो ये डाउनलोड करके इसको आपने भरना है। आने वाली वीडियोस में ये भी बताऊंगा कि ये फार्म आपने कैसे कैसे भरना है। उसके हेलीकॉप्टर बुकिंग की अभी इन्फॉर्मेशन नहीं है। हेलीकॉप्टर बुकिंग क्योंकि लेट ओपन होती है, जो कि 20 मई के बाद स्टार्ट होगी, तो इसलिए इसके बारे में यहाँ पे अभी इन्फॉर्मेशन कोई नहीं आएगी। और जो आर एफ आई डी काउंटर है उसकी लिस्ट भी लास्ट में आती है, क्योंकि ये तो जब यात्रा स्टार्ट होती है तभी उसके बाद ही मिलने स्टार्ट होते हैं, तो इसलिए इसकी लिस्ट भी अभी लेट ही आएगी। तो उसके बाद ये जिन डॉक्टरों से हम हेल्थ सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं उनकी लिस्ट है, ये ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे स्टेट वाइज सभी स्टेट्स आ गए हैं। तो यहाँ पे सभी स्टेट्स आ गए हैं, तो इनमें से आप देख सकते हैं कि इनको डाउनलोड करके आप देख सकते हैं कौन-कौन से आपके शहर में डॉक्टर्स हैं जिनसे आप हेल्थ सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। अभी कुछ स्टेट्स की लिस्ट अपडेट होनी बाकी है, वो अंडर प्रोसेस लिखे हुए हैं, जिनकी आ गई है वो आप डाउनलोड करके उनसे बनवा सकते हैं। तो वापस आते हैं होम पेज पर।
तो उसके बाद स्टेट वाइज लिस्ट भी इन्होंने इशू कर दिया एडवांस रजिस्ट्रेशन के लिए, जो कि है Offline Registration के लिए। इसको भी ओपन करके आपको दिखा देता हूँ। ये सारे हर स्टेट के डॉक्टरों के आपके यहाँ पे मिल जाएंगे। काफ़ी बड़ी लिस्ट है, स्टेट वाइज आती है। जैसे ये मेरा शहर लुधियाना है, इसमें ये पीएनबी की पांच ब्रांचेज़ हैं। अगर मैं Offline Registration कराना चाहता हूँ तो यहाँ जाके करा सकता हूँ। आने वाली वीडियोज़ में इसके बारे में आपको एक्सप्लेन करके बताऊँगा कैसे कैसे ये काम करता है। उसके बाद ये गाइडलाइंस हैं जो एडवांस Registration 2024 के लिए हैं, मतलब चाहे वो Offline Registration है चाहे Online Registration है, उसके लिए गाइडलाइंस है। और यही सबसे ज़्यादा ज़रूरी है आज के लिए, क्योंकि इसमें आपको सारा कुछ पता लग जाएगा क्या करना है क्या नहीं करना है, जिससे आपको दिक्कत नहीं आएगी कोई भी रजिस्ट्रेशन करने के लिए। इसको ओपन कर लेते हैं। तो जो एडवांस रजिस्ट्रेशन है वो पंद्रह अप्रैल से स्टार्ट होगी, जैसे कि होम पेज पर भी बताया हुआ है, तो सबको पता ही है ये। और उसमें तेरह साल से कम के और सत्तर साल से ज़्यादा के लोग यात्रा नहीं कर सकते। और जो लेडीज़ है अगर सिक्स मंथ से ज़्यादा उनकी प्रेगनेंसी है वो भी अमरनाथ यात्रा नहीं कर सकती। और जो Offline Registration है जो बैंकों में जाकर होती है, वहाँ पर बायोमेट्रिक के थ्रू आपकी रजिस्ट्रेशन होती है, तो इसलिए Offline Registration में सबको जाना ज़रूरी होता है। और जो रजिस्ट्रेशन है पर डे की पहलगाम रूट से और बालटाल रूट से दस दस हज़ार पर यात्री की लिमिट होती है और फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व होता है। जो पहले रजिस्ट्रेशन कर लेगा उसको रजिस्ट्रेशन उसकी मनचाही डेट की मिल जाएगी और जो लेट हो जाएगा उसको उसकी मनचाही डेट की रजिस्ट्रेशन नहीं मिल पाएगी। इस बार इन्होंने एक काम बहुत अच्छा किया है जो कि पहले कभी नहीं हुआ। जैसे कि आगे क्या होता था, मेडिकल सर्टिफिकेट और रजिस्ट्रेशन सेम डे स्टार्ट होते थे, जिससे यात्रियों को बहुत दिक्कत आती थी, क्योंकि मेडिकल बनवाने में पहले टाइम ख़राब हो जाता था, उससे जो रजिस्ट्रेशन की वो डेट चाहते थे उनको वो नहीं मिल पाती थी। मगर इस बार इन्होंने इसमें सुधार किया है, मेडिकल रजिस्ट्रेशन इस बार जल्दी स्टार्ट हो रही है रजिस्ट्रेशन के मुकाबले, तो इसलिए इसका यात्रियों को बहुत फ़ायदा मिलने वाला है। आठ अप्रैल 2024 से आप जब मर्जी मेडिकल सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं, जो डॉक्टरों की लिस्ट आई है उनमें से किसी से भी। और पंद्रह तारीख को जब रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगी Online Offline ग्रुप रजिस्ट्रेशन, तो आप साथ के साथ वो अप्लाई कर सकते हैं। और फीस इस, इस बार इन्होंने बैंक्स के लिए बढ़ा दिया है। लास्ट ईयर एक सौ बीस रुपये पर पर्सन Offline Registration बैंक से रजिस्ट्रेशन कराने के लिए फ़ीस थी, इस बार जो कि एक सौ पचास रुपये पर पर्सन हो गई है। ये तो R F I D card के बारे में बताया हुआ है, जो कि वहाँ से मिलते हैं, जम्मू से, उधमपुर से, श्रीनगर से, बालटाल, पहलगाम, काफ़ी सारे सेंटर होते हैं, वहाँ पे R F I D card मिलते हैं, उसके बारे में बताया हुआ है। वो तो यात्रा स्टार्ट होने के बाद की बात है, जब इसकी लिस्ट आएगी वो भी आपको मेरे चैनल से पता लग जाएगी। और अगली लाइन लिखी हुई है कि जो डोमेला सेस कंट्रोल गेट है जो कि बालटाल में है, और चंदनवाड़ी सेस कंट्रोल गेट जो कि पहलगाम रूट पर है, अगर R F I D card आपके पास नहीं है तो इन रूट्स पर आपको जाने नहीं दिया जाएगा। अब पहले जो होता था, जो रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट होता था वो कंपलसरी होता था, मगर लास्ट ईयर से इन्होंने रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट की जगह R F I D card compulsory कर दिया। जब आप registration certificate R F I D card counter पर हैं उनको दिखाएंगे, वो आपको बदले में R F I D card दे देंगे और वो R F I D card दिखाकर ही आपकी आगे की यात्रा कंप्लीट होगी। उसके बाद जो डेजिग्नेशन बैंक ब्रांचेज हैं और डॉक्टरों की लिस्ट है वो श्राइन बोर्ड की वेबसाइट पे अपलोड हो गई हैं, जैसा आपको मैं थोड़ी देर पहले वीडियो में बता चुका हूँ। उसके बाद ये डिस्टेंसेज लिखी हुई हैं, आप ये देख सकते हैं कहाँ से कहाँ के लिए कितनी कितनी डिस्टेंस है। उसके बाद Online Registration की बात आ जाती है। तो ऑनलाइन जो रजिस्ट्रेशन है वो जम्मू कश्मीर श्राइन बोर्ड की जो ये वेबसाइट है इसी के थ्रू होगी, जो पंद्रह अप्रैल को जब ओपन होगी तो आपको साथ के साथ वीडियो बना के बता दूंगा कैसे कैसे आपकी Online Registration होगी। उसके बाद सेम वही पंद्रह अप्रैल से स्टार्ट हो रही है, तेरह साल से कम और सत्तर साल से ज़्यादा एज के लोग नहीं जा सकते, छः वीक से ज़्यादा प्रेग्नेंट लेडी भी अमरनाथ यात्रा पर नहीं जा सकती। और ये ओ टी पी बेस्ड रजिस्ट्रेशन होती है। मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस आपका सही होना चाहिए, नहीं तो आपको आगे दिक्कत आ जाती है। और जो Online Registration होती है सबकी इंडिविजुअल होती है, एक बार में एक पर्सन की ही रजिस्ट्रेशन होती है। हाँ, बस आप ये है जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी है उस मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी को आप चार बार यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद बताया कि जो कंपलसरी हेल्थ सर्टिफिकेट है वो आपने स्कैन करके अपलोड करना है। और इसके अलावा आपको एक पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो भी ऑनलाइन अपलोड करनी पड़ती है। Online Registration के लिए फ़ीस एक सौ पचास रुपये पर पर्सन है, जो कि अच्छी बात है। लास्ट ईयर ये दो सौ बीस रुपये पर पर्सन थी, जो कि सत्तर रुपये इस बार कम करके इन्होंने एक सौ पचास रुपये पर पर्सन कर दी है। तो उसके बाद आगे बाकी सारा कुछ वही है जो आपको मैं पहले बता चुका हूँ। इसमें थोड़ा सा प्रोसेस लंबा होता है उसके मुकाबले जो Offline Registration है, क्योंकि इसमें जब आप एप्लीकेशन सबमिट कर देते हो उसके कुछ टाइम बाद चेकिंग होती है श्राइन बोर्ड की तरफ से, एक घंटे या दो घंटे के बीच में चेकिंग हो जाती है। अगर आपकी एप्लीकेशन बिल्कुल सही भरी है तो आपको साथ के पेमेंट लिंक आ जाता है, तो उसके बाद आपने पेमेंट करनी होती है। ये दोनों प्रोसेस आपको मैं अच्छे से दोनों अलग अलग वीडियो बना के Online Registration कैसे करनी है, उसका ऑनलाइन पेमेंट कैसे होती है, इसकी वीडियो बना के डालूंगा चैनल पर ही, जिससे आपको पता लग जाएगा कि कैसे कैसे प्रोसेस करना है। प्रोसेस बिल्कुल साफ़ सुथरा और अच्छा होना चाहिए, नहीं तो अगर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है उस केस में आपको पेमेंट का मैसेज नहीं आता, रिएक्शन का मैसेज भी लेट आता है, कई बार कई बार दो दो तीन तीन दिन लेट आ जाता है, जिससे आपकी रजिस्ट्रेशन में दिक्कत आ जाती है। तो इसलिए अगर आप फॉर्म मेरी वीडियो अच्छे से देख के भरेंगे तो आपको एक परसेंट भी दिक्कत नहीं आएगी। उसके अलावा इन्होंने एक ईमेल आईडी भी दी हुई है कि अगर आपकी कोई क्वेरी है तो पूछ सकते हैं। बाकी जो मेरा एक्सपीरियंस है ये इन्होंने दी होती है, आगे फ़ोन नंबर भी दिए होते हैं, ईमेल आईडी भी दी होती है, मगर कहीं से कुछ रिस्पॉन्स नहीं आता। इसलिए आप मेरे चैनल के साथ बने रहे, मुझे अमरनाथ यात्रा की मैक्सिमम नॉलेज है, तो आपकी जो भी क्वेरीज होगी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देंगे, आपको मैं साथ के साथ वहाँ पर जवाब दे दूंगा। और जैसा आपको बताया कि मेरी लाइव स्ट्रीमिंग बुधवार और रविवार शाम सात से आठ बजे तक चलेगी, उसमें आप आएंगे, उस पर आपकी जो भी क्वेरीज होंगी मैं साथ के साथ सोल्व करता रहूँगा। और मेरा एक व्हाट्सअप ग्रुप भी बना हुआ है जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उसके थ्रू आप वो ज्वाइन भी कर सकते हैं ग्रुप। तो दोस्तों ये वीडियो यहीं तक थी। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर भी जरूर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। और इसके अलावा मैं अमरनाथ यात्रा, चारधाम यात्रा के हेलीकॉप्टर पैकेज और नॉर्मल पैकेज भी सेल करता हूँ, आप चाहे तो वो पैकेजेस मेरे थ्रू बुक करा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे अपनी ये वीडियो ख़त्म करता हूँ, बहुत जल्द मिलूंगा आपको अपनी अगली वीडियो पर। Thanks for watching the video. जय बाबा।